पुर्वेशु पुर्वेशु के नाम से आप सभी का अभिनंदन जो आप देख रहे हैं आज जैसे के हम जानते की फ्राइडे का दीने और इस फ्राइडे को गूड फ्राइडे करके हम लोग मानते और मनाते हैं पुर्ण फ्राइडे मनाते हैं जी समय येशिव मसिख फ्रश पे था उसने साथ बाथों को खुल पर कहा था उस में से वह एक बात है जो हम मैं आपके सामने प्रस्तुत करने उलाओ जो दूसरा दोनमबर का बात है वह है जो बूकुष पर था उसने कहा था एक चोर से कि तु कुकर तिसु समचार उसका तेही सद्ध है 49 से 43 कि वहाँ पर जब हम देखते हैं उस सिचुएशन को जब येश्यु मसी कुरूस पर था उसके दोनों और दो चोर लोग को टंगा गया था ता और जब कुरूस पर थे जब थतिनाय में हम पा सकते लिखा हैं जो कुकर में छोर था तो पहला वेक्ति वह कहता है कि प्रव येश्यु मसी से कि वह जानता था कि येश्यु मसी के बारे में उसने बहुत बार उसके वार्य हो सुना था कि जहां येश्यु मसी जाता बीड उसके पिछा आती थी और वह चमतकार करता था लोग बहुत से लोग उसको परमेशोर बोलते थे वह जानते थे कि वह परमेशोर का बेटा है पुत्र है वह उद्धर देगा तो हम यहां पर पाते है कि वह जो चोर था जो उसके बाजू में लटका गया था जो पहला उस शर्ण के लिए पहला है जो विश्वा जो दुसरे चोर के अंदर है उसने 40 में दौकण करका कर रहा था है उसका ने Tutap और जो ऐसा काम नहीं किया क्यों हुआ दन दिया जा तो इसलिए उसको जो पहला जो बूना है कि तू परमेश्यों का बैटा है तो अपने आपको रहने बचा तो उसको धाट के कहता है कि तू जिस काम तूने कि ए, उस काम की तू चाहरा रहा है तो उसस scholarship कहता है कि उसने कुछ जाये सा किया नहीं फिर पिछ पिश उसके काम का दन ले रहा है तो बात में दिखते कि लिका और हम तो नायomosर दन पा रहे हैं तो कि हम अपने कामों का ठीक फोर पा रहे हैं लोग उनके बारे में ओस जानता था जैनता था कि यह लोग क्या काम कर ते झा से कर थय और उन्हें जो दन मिल रहा था उनके काम, कर उनसर थीक था इसलिए वो बोलता है कि उसने कुछ पाप नहीं किया कि उसको उसका दन मिले जब हम आगे पाते हैं 42 में ऐसे लिखा तब उसने कहा तब चोर जो था दूसरा जो उसको दाटके उसको दाटने के बाद परमेशुर की तरफ देखके उससे बोलता है एशु जब तो अपने करता है और वो बोलता कि ये श्वच कहता है जब तु आपने राज में जाए गा वो जमता है कि परमेशु के मिलें तो मॉझे याद कर जब हम नास्ट में डिखते है 43 में तो उसने उससे कहता है मैं तुस्से सच चाहता हूज कि आज लिवी तुन मेरे साथ सवर्ग लोग में होगा जान गया कि यही पर्मिशूर का मनुष्य पर्मिशूर का पुत्र है लिवान को हुआ अपने पाप को अंगी करता अपने पाप को अंगी कर करने के बाद वो बोलता है कि मेरा उद्धार बस उससे ओने वाला है और तिसरा हम देखते हैं वहाप एक आशार निर्बान होता है वह जो होप उसके जीवन में आता है और वह आशा के दौर वह बोलता है कि भरमेश्वर जब तू अपने राज में जाये तो मुझे उस राज में याद कर तो परमेशोर उसे वचन देता कि इसिने नो जो उसको वचनों दिया कि आज मैं सच कहता हूं और इस दया है झाल झाल